हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे LPL T20 यानी कि लंका प्रीमियर लीग टी ट्वेंटी 2024 के सीजन का जो मैच नंबर छह खेला जाएगा यहाँ से दोस्तों जीएम वर्सेस जेके यानी कि galle marvels vs jaffna kings की टीम के बीच में। डिटेल में इस मैच को कवर करेंगे दोस्तों, वीडियो कंप्लीट वॉच करना। फिर से रिपीट कर दूं दोस्तों, ये मैच खेला जाएगा LPL T20 2024 के सीजन का जो कि मैच नंबर छह खेला जाएगा यहाँ से जीएम वर्सेस जेके यानी कि galle marvels और jaffna kings की टीम के बीच में। डिटेल में इस मैच को कवर करूंगा दोस्तों, वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। जो भी इंपॉर्टेंट चीजें रहेगी भाई सबके बारे में डिस्कशन करेंगे, चाहे वो अपनी टीम में ग्यारह प्लेयर्स को पिक करने की बात हो या फिर बात हो दोस्तों अपनी टीम में एज ए कैप्टन या फिर अपनी टीम में एज ए वाइस कैप्टन आप लोग कौन से प्लेयर्स को बैक करके चलोगे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है भाई वो ही रहेगी भैया ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में आप लोग कौन से प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो। मतलब ऐसे प्लेयर जिनका सिलेक्शन कम है लेकिन वो प्लेयर इस मैच में एक अच्छी परफॉर्मेंस करके कहीं ना कहीं आपको एक तरफा विन करवा सकते हो। और वो ऐसे प्लेयर भाई जिनका सिलेक्शन जरूर कम है लेकिन वो प्लेयर काफी अच्छे और हालांकि जो रिसेंट फॉर्म रही है वो उन प्लेयर की थोड़ी सी खराब है और उस रिसेंट फॉर्म खराब होने के चक्कर में बहुत सारे बंदे आज के मैच में उन प्लेयर्स को अपनी टीम से बाहर करने वाले हैं। लेकिन अगर आप लोग रिस्क टेकर हो और अगर आप लोग अपनी टीम में एक से दो यूनिक प्लेयर रखना चाहते हो तो भाई वो प्लेयर मैं आपको बताऊंगा किनको आप लोग अपनी टीम में as a trump card player try करोगे। देखो ट्रम्प कार्ड प्लेयर ऐसे ही ट्राई नहीं किए जाते भाई, ट्रम्प कार्ड प्लेयर में भी आपको कुछ चीजें ध्यान में रखनी पड़ेगी। सबसे पहले प्लेयर्स की बल्लेबाजी आने के पूरे चांसेस होने चाहिए, कहां पे वो प्लेयर बल्लेबाजी कर सकता है, मिडल में करेगा, ओपन करेगा भाई, लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करेगा, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। किस लेवल का प्लेयर है, एक भैया रिस्पॉन्सिबिलिटी से बल्लेबाजी करने वाला प्लेयर है या फिर भैया एक हार्ड हिटिंग करने वाला प्लेयर है, तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। मैं आपको वीडियो में सारी चीजें कवर करूंगा, कोई आपको टेंशन नहीं लेनी, बशर्ते आप लोग बस वीडियो कंप्लीट देखना। किसी भी प्लेयर के बारे में एक परसेंट आपको कंफ्यूजन नहीं बचेगा अगर आप लोग ये वीडियो पूरा वॉच करोगे, ठीक है, क्योंकि सभी प्लेयर के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी और उसके बाद में जो दिल आपका करे भाई आप लोग अपने हिसाब से टीम सिलेक्शन कर सकते हो। दूसरा, आज के मैच की पिच रिपोर्ट किस प्रकार की रहेगी, एक चीज आपको बता दूं दोस्तों, जो स्टार्टिंग के पांच मैच खेले गए थे वो पांचों मैच खेले गए थे दोस्तों यहां से पल्लिकल के स्टेडियम के ऊपर, यानी कि जो पांच मैच से स्टार्टिंग है वो अलग वेन्यू पे खेले गए थे। अब जो मैच नंबर छह से मैच स्टार्ट होंगे और लगभग चौदह पंद्रह मैच जब तक होंगे ना, ये सेम वेन्यू यानी कि डंबुला के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। तो डंबुला के वेन्यू की पिच किस प्रकार की रहेगी, बल्लेबाजों को हेल्प रहेगी, गेंदबाजों को हेल्प रहेगी, फास्ट इंपॉर्टेंट रहेगी, स्पिन इंपॉर्टेंट रहेगी। तो पिच रिपोर्ट के बारे में भी आपको मैं डिटेल में सारी चीजें बताऊंगा भाई, किस लेवल का आपको विकेट देखने को मिल सकता है और विकेट के अकॉर्डिंग आप लोग कौन से प्लेयर्स को बैक कर सकते हो और किसको कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन कर सकते हो। तो ये वीडियो कंप्लीट वॉच करने के बाद आपको ना तो पिच रिपोर्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम रहेगी भाई, ना आपको किसी प्लेयर के बारे में कोई कंफ्यूजन बचेगा। तो वीडियो कंप्लीट देखना, कोई भी इंफॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी। दोनों टीम्स के इस सीजन के परफॉर्मेंस की बात करें तो जीएम यानी कि galle marvels की जो टीम है दोस्तों, ये टीम देखो ऑलरेडी दो मैच खेल चुकी है और स्टार्टिंग अपने दोनों मैच ऑलरेडी विन कर चुकी है। मतलब इस सीजन की जो शुरुआत रही है galle marvels की टीम की वो काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिली। दूसरी साइड जेके यानी कि jaffna kings की अगर बात करें तो ये टीम दो मैच खेल के अपना सिर्फ एक ही मैच वोन कर पाई है। हालांकि आप लोग देखो jaffna kings यानी कि जेके की जो टीम है इसको थोड़ा सा हल्के में लेने की गलती करोगे तो वो आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करनी। काफी बढ़िया टीम है, एक मैच जरूर हारी लेकिन भाई टीम आपको काफी स्ट्रॉन्ग दिखेगी, क्योंकि लास्ट मैच jaffna kings की टीम देखो एक सौ इक्यानवे रन का बड़ा टारगेट भी चेज करके आई है। तो गलती से भी इस टीम को हल्के में लेने की गलती मत करना। मैच रिलेटेड सारी चीजें कवर करेंगे, तो सबसे पहले भाई वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि दोस्तों सबसे पहले चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब करके आप लोग नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपना प्यार और समर्थन जरूर से बनाए रखना। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है दोस्तों Telegram Channel के साथ में ज्वाइन करना। अगर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किए भाई बहुत कुछ मिस करोगे। तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में आपको पिंड कमेंट मिल जाएगा, वहां पे लिंक है, सिंपली क्लिक करिए और टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर लीजिए। कोई भी अपडेट होंगी तो उसके बाद क्या दोनों टीम्स के लाइनअप्स रहेगी, यानी कि फाइनल प्लेइंग 11 क्या रहेगी, फाइनल पिच रिपोर्ट क्या रहेगी और अकॉर्डिंग टू टॉस आप लोग अपनी टीम में ट्रंप कार्ड में किसको ट्राई कर सकते हो, वो चीजें भी आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे जरूर अपडेट करूंगा। सो कमेंट सेक्शन में लिंक है दोस्तों, सिंपली जियो टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। मैच की बात करते हैं दोस्तों, जीएम वर्सेस जेके के बीच में खेला जाएगा। पहले पिच रिपोर्ट पे चलेंगे और उसके बाद में आएंगे टीम सिलेक्शन पे, ठीक है। तो सीधा मैं आपको यहां से देखो पहले पिच रिपोर्ट पे लेके चलूंगा और पिच के बारे में आपको एक एक चीज बहुत बढ़िया तरीके से कवर करके दूंगा, तो ध्यान से सुनना। देखो वेन्यू की बात करें सबसे पहले तो रंगिरी डंबुला इंटरनेशनल स्टेडियम डंबुला के वेन्यू पे यह मैच खेला जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया पहले पांच मैच देखो वहां पे पल्लिकल के स्टेडियम पे खेले गए थे, अब मैचेस खेले जाएंगे डंबुला के वेन्यू पे। विकेट चेंज हो चुका है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगर यहां के मैं विकेट की बात करूं तो ओवरऑल आपको एक अच्छा बैटिंग सरफेस देखने को मिल सकता है। देखो इस वेन्यू पे ना ज्यादा मैचेस नहीं खेले गए। अगर मैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात करूं तो तीन मैच हुए और तीनों मैच फर्स्ट बैटिंग ने वोन करे। टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस की बात करूं यानी कि जो लीग वगैरह खेली जाती है लंका प्रीमियर लीग जैसी, इनकी अगर बात करूं तो चार मैच खेले गए जहां पे दो मैच फर्स्ट बैटिंग ने तो दो मैच सेकंड बैटिंग ने वोन करे। तो एक एवरेज आपको ये वेन्यू देखने को मिलेगा अब तक जितने भी मैचेस हुए भाई उनके बेस के ऊपर, ठीक है। लेकिन एक अच्छा बैटिंग सरफेस हो सकता है, क्यों हो सकता है उसकी मैं बात करूंगा। तो लास्ट मैच जो इस वेन्यू पे खेला गया था दोस्तों वो खेला गया था यहां से किसके बीच में भाई, जो कि इंटरनेशनल मैच था जो खेला गया था यहां पे श्रीलंका वर्सेस अफगानिस्तान की टीम के बीच में। और उस मैच में क्या चीजें देखने को मिली, अफगानिस्तान की टीम ने पहले बल्लेबाजी में 209 रन का बड़ा टारगेट खड़ा किया था भाई पांच विकेट पे। 209 रन किसी भी टी ट्वेंटी मैच में बहुत बड़ा स्कोर है। और श्रीलंका की जो टीम थी दोस्तों ये देखो दो सौ छह रन कर पाई थी छह विकेट पे, चेज नहीं कर पाई। अफगानिस्तान सिर्फ तीन ही रन से मैच को विन करके गई थी। दो सौ नौ का टारगेट मिलने के बाद चेजिंग करते हुए भी श्रीलंका की टीम दो सौ छह तक के स्कोर तक गई थी भाई। तो खराब विकेट नहीं है, बल्लेबाजों को हेल्प रहेगा क्योंकि दोनों पारियों में हमें दो सौ प्लस का स्कोर यहां पे देखने को मिला है। अगर मैं बात करूं दोस्तों मैच नंबर सेकंड की, जो कि श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच में ही हुआ था, वहां पे श्रीलंका की टीम ने पहले बल्लेबाजी में एक सौ सत्तासी रन करे, अफगानिस्तान की टीम केवल एक सौ पंद्रह कर पाई। पहला मैच अफगानिस्तान बहुत बढ़िया खेली थी, सेकंड मैच केवल एक सौ पंद्रह, पूरी टीम ऑल आउट होकर चली गई क्योंकि सामने बड़ा टारगेट था भाई, चेज करने के चक्कर में सारे बल्लेबाज आउट होते चले गए। उतना खराब विकेट नहीं था कि भाई एक सौ पंद्रह पे कोई टीम सिमट जाए। पहले बल्लेबाजी करते हुए देखा होगा आपने लास्ट मैच में अफगानिस्तान की टीम ने दो सौ नौ का भी स्कोर किया था, तो क्योंकि वहां पे भाई जो रन बोर्ड था उसका इनके ऊपर प्रेशर नहीं था, ठीक है। मैच नंबर तीन की बात करूं, श्रीलंका की टीम ने एक सौ साठ रन करे थे, ठीक है, फर्स्ट बल्लेबाजी में। सेकंड बल्लेबाजी अफगानिस्तान एक सौ छप्पन रन कर पाई थी। इस मैच में अप्रोक्स एक सौ साठ बने। सेकंड मैच की बात करूं तो वहां पे एक सौ अस्सी, एक सौ सत्तर के अप्रोक्स स्कोर बना और पहले मैच में तो दोनों पारियों में दो सौ प्लस रन बने थे, ठीक है। ओवरऑल मिला के एक चीज अपने सामने क्लियर है कि ये जो विकेट है एक सौ सत्तर से एक सौ के आसपास का आपको जरूर देखेगा, मतलब एक सौ पैंसठ एक सौ सत्तर रन इस वेन्यू पे करने पड़ेंगे। अब जो भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करने उतरे, इससे कम स्कोर रहेगा, चेजिंग टीम मैच को विन करके जा सकती है, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो विकेट के बारे में अब आपको थोड़ा चीजें क्लियर हो गई होंगी। बाकी बात करूं, गुड विकेट रहेगा भाई स्पिनर्स के लिए, मतलब अच्छा विकेट है स्पिन गेंदबाजों के लिए। और ये मैंने जब लंका प्रीमियर लीग स्टार्ट हुई थी तभी बोला था कि श्रीलंकन विकेट के ऊपर स्पिन इंपॉर्टेंट रहेगी। अब क्यों रहेगी उसका रीजन बता दूं, क्योंकि इस वेन्यू पे जो पिछले दस मैच या फिर भाई जितने भी टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए, चाहे वो चार भाई यहाँ पे टी ट्वेंटी डोमेस्टिक की बात हो, तीन इंटरनेशनल मैचेस की बात हो, उनमें देखोगे तो उनतालीस विकेट तेज गेंदबाजों ने, तो भाई पचास विकेट यहाँ पे स्पिन गेंदबाजों ने निकाले। तो स्पिन गेंदबाजी इस वेन्यू पे फास्ट बॉलर्स के मुकाबले थोड़ा ज्यादा बेहतर परफॉर्म करती है। सो आप लोग फास्ट के मुकाबले इस मैच में कहीं ना कहीं स्पिन गेंदबाजों को अपनी टीम में ज्यादा टारगेट करके चल सकते हो। वेदर की बात करें, ठीक ठाक मौसम में बारिश वगैरह के शायद आपको कोई चांसेस देखने को ना मिले। एवरेज स्कोर देखोगे एक सौ छियासठ के आसपास है, और यही मैंने आपको बोला कि एक सौ सत्तर के आसपास का जो स्कोर है वो इस वेन्यू पे एक एवरेज स्कोर है। इतने रन करने पड़ेंगे कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करे। उसके बाद में हेड टू हेड देखोगे दोनों टीम्स के बीच में पांच साल में बारह मैचेस हुए, जीएम ने पांच तो जेके की टीम ने सात मैच वोन करे। दोनों स्ट्रॉन्ग टीम्स है, दोनों टीम्स के बीच में अच्छा मुकाबला आपको देखने को मिल जाएगा। फिर से देखो मोटा मोटा मैं रिपीट कर दूं भाई, पिच के बारे में बैटिंग सरफेस है, जितने भी मैचेस हमने कवर करे एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी का एवरेज स्कोर निकल के आ रहा, बाकी कोई टीम यहाँ पे खराब खेल दे तो कह नहीं सकते। एवरेज क्रिकेट भी खेला जाएगा तो एक सौ साठ एक सौ पैंसठ रन तो इस विकेट पे डेफिनेटली करे जाएंगे। पेस के मुकाबले इस वेन्यू पे कहीं ना कहीं स्पिन थोड़ा इंपॉर्टेंट रहेगी, लेकिन जो टीम पहले गेंदबाजी करेगी उनके मेनली आप लोग डेथ ओवर के गेंदबाज नहीं छोड़ के चलोगे। कौन से रहेंगे डेथ में गेंदबाजी करने वाले गेंदबाज वो मैं आपको आगे समझा दूंगा, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो ये आपको पिच रिपोर्ट से चीजें थोड़ा सा ध्यान में रखनी है। अब हम लोग चलते हैं भाई टीम सिलेक्शन पे। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन देखो, कुशल मेंडिस एक वाकई बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, ओपनिंग करने वाला प्लेयर है। स्टार्टिंग के दोनों मैच फ्लॉप जा चुका है। सिलेक्शन देखोगे केवल तिरपन परसेंट है। एक बार आपको मैं चीजें थोड़ा क्लियर करता हूं कि लोग ट्राई क्या करते हैं वो समझना। देखो अगर मैं सिलेक्शन दिखाऊं आपको कुशल मेंडिस का, पहले मैच में सिलेक्शन था 89, ऑलमोस्ट आप लोग नब्बे परसेंट मान लो, ठीक है। दूसरे मैच में देखोगे वही सिलेक्शन घट के हुआ चौरासी परसेंट, मतलब पहले मैच में फ्लॉप, सिलेक्शन डिक्रीज हो गया पांच छह परसेंट के आसपास, और यहां पे सेकंड मैच में बंदा फिर से फ्लॉप गया, और आज के मैच में तीसरे मैच में सिलेक्शन केवल आ चुका है तिरपन परसेंट। मतलब आज के मैच में कहीं ना कहीं कुशल मेंडिस आपके लिए as a trump card player try करने के अंदर भाई बहुत ही अच्छे विकल्प बनने वाले हैं। चले ना चले वो चीज ना तो आपके हाथ में भाई, ना मेरे हाथ में, ना वो प्लेयर के हाथ में, वो किस प्रकार की परफॉर्मेंस करेगा। लेकिन लोगों की सोच के थोड़ा आपको अलग चीजें सोचनी पड़ेगी, ठीक है, वो चीज आपके हाथ में है। तो यहां से कुशल मेंडिस वाकई काफी टैलेंटेड प्लेयर है, उसमें कोई शंका नहीं है भाई, और अच्छा प्लेयर है। अच्छा प्लेयर है तो टीम में फिर से बैक कर सकते हो, क्योंकि इस मैच में सिलेक्शन भी कम है और अच्छी पारी आ गई ना तो आपको ये बंदा एक तरफा विन करवा सकता है, तो रिस्क आपको उठाना पड़ेगा। सो आज के मैच की मैं समझूंगा ट्रम्प कार्ड ऑप्शन आपके लिए कुशल मेंडिस बहुत ही बढ़िया जा सकते हैं। सो आप लोग अपनी टीम में जरूर से बैक करिएगा, ठीक है। भानुका राजपक्षे लास्ट मैच में रन आउट हुए थे, हमने ट्रम्प में रखा था भाई, अब रन आउट का तो कुछ कर नहीं सकते, ठीक है।
लेकिन अगर आपको ट्राई करना है एक बार फिर से कर लेना, बट मैंने आपको हमेशा एक चीज बोली है कि भानुका राजपक्षे एक ऐसा प्लेयर है, दस में से सात मैच फ्लॉप, तीन मैच में परफॉर्मेंस, कौन से वो तीन मैच रहेंगे भाई आप लोग अंदाजा नहीं लगा पाओगे। अगर आप लोग नॉर्मल रिस्क नहीं बहुत बड़ा रिस्क उठा सकते हो ना तो ही भानुका राजपक्षे को as a trump card try करना। और स्मॉल लीग की टीम में तो बहुत रिस्की है, जीएल की टीम में ट्राई कर लो, मेरा ये सजेशन रहेगा, ठीक है। स्मॉल लीग की टीम में थोड़ा सा दूर रहो क्योंकि आपका अपोनेंट भी लेके नहीं आएगा, उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा अगर चल भी गया तो। लेकिन अगर आपको भाई सच्ची में बहुत बड़ा रिस्क उठाना अपनी स्मॉल लीग की टीम में तभी ट्राई करना, अदरवाइज आप लोग ड्रॉप कर दीजिएगा। लेकिन ग्रैंड लीग की टीम में जरूर आप लोग इनको एज ए ट्रंप कार्ड रख सकते हो क्योंकि स्टार्टिंग के दोनों मैच ये बंदा बुरे तरीके से फ्लॉप पे फ्लॉप मार के गया है। उसके बाद में देखो टिम सीफर्ट लास्ट मैच में ठीक ठाक रन इन्होंने करे थे, वन डाउन बल्लेबाजी करने वाला प्लेयर है, जितनी जल्दी बल्लेबाजी आएगी उतना बड़ा प्लस पॉइंट है, ज्यादा लेट बल्लेबाजी आएगी उतना ज्यादा बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाएगा। और ये विकेट जो है थोड़ा सा स्पिन को हेल्प कर सकता है और स्पिन को हेल्प मिलेगी है तो भैया न्यूजीलैंड का प्लेयर अब स्पिन को किस लेवल की बैटिंग कर पाएगा वो देखने लायक चीज रहेगी। ज्यादा लेट बल्लेबाजी आएगी छह सात ओवर के बाद तो भाई आपके लिए शायद उतना ज्यादा इंपैक्टफुल प्लेयर बन के ना जाए। अगर हाई रिस्क उठाना है तो भैया यहां से आप लोग जरूर अपनी टीम में बैक कर सकते हो। उसके बाद में आएंगे निरोशन डिकवेला ने तो भाई साहब कमाल की पारियां खेली, लास्ट मैच में भी अट्ठारह गेंद में पचास करे, पहले मैच में भी गजब की पारी इन्होंने खेली थी, नो डाउट दोनों मैच में तगड़े रन मारे, तो आपके लिए एक सेफ ऑप्शन है, जरूर अपनी टीम में बैक करना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो लेकिन थोड़ा रिस्की पिक बन जाएंगे भाई क्योंकि दो मैच चल चुके हैं, सबसे पहली चीज। दूसरा भाई थोड़ा सा तेज गति से रन करने की कोशिश, अब हर मैच में तेज गति से रन करेंगे तो शायद बल्ले के साथ में रन ना भी निकले, but as a normal player आप लोग अपनी टीम में रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस अगर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिस्क हो सकता है, ये ध्यान में रखिएगा। बाकी नॉर्मल प्लेयर अभी रखो, कोई उसमें आपको दिक्कत नहीं आएगी। नीचे कुछ खास ऑप्शंस नहीं है। बैटिंग सेक्शन एलेक्स हेल्स बढ़िया प्लेयर, पहले मैच अच्छी परफॉर्मेंस, सेकंड मैच में फ्लॉप गया था, लेकिन फिर भी टीम में ट्राई करेंगे क्योंकि अच्छा प्लेयर है। दूसरा बैटिंग सरफेस विकेट है तो डेफिनेटली एलेक्स हेल्स आपके लिए एक अच्छा चॉइस यहाँ पे बन सकता है। पाथुम निशांका पहले मैच में अच्छे रन थे, दूसरे मैच में भी स्टार्ट मिला था लेकिन उसको एक बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए, बट रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला प्लेयर है, रुक के बल्लेबाजी करेगा, ज्यादा विकेट थ्रो करके जाएगा नहीं, ज्यादा लंबी हिटिंग की कोशिश रहेगी नहीं। सो उस लेवल के हिसाब से देखा जाएगा तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का टोटली आपके लिए सेफ विकल्प है। सो आप लोग पथुम निशंका के साथ में अपनी टीम में जरूर से बैक करके चलोगे। राइली रूसो दोनों मैच में फ्लॉप है। दूसरा यहाँ पे स्पिन अच्छा देखने को मिलेगा, तो I think इस मैच में एक बार फिर से राइली रूसो फ्लॉप जा सकते हैं। टीम ने लास्ट मैच मौका भी दिया था भाई वन डाउन बल्लेबाजी करवा के, नॉर्मली इनकी साइड से वन डाउन बल्लेबाजी अविष्का फर्नांडो करते हैं, बट लास्ट मैच टीम ने मौका दिया था यहाँ पे देखो राइली रूसो को, लेकिन ये बंदा फिर भी फ्लॉप गया था। और इस मैच में तो डेफिनेटली फ्लॉप जा सकता है क्योंकि स्पिन ट्रैक आपको देखने को मिलेगा, तो कहीं ना कहीं वहां पे इनके विकेट जाने के हाई चांस बनेंगे। सो I think इस मैच में आपके लिए शायद ये ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में भी उतना अच्छा पिक बन के ना जाए। उसके बाद में नीचे आओगे चरित असलंका भाई साहब वाकई काफी टैलेंटेड प्लेयर। और दूसरी चीज मैंने आपको अगर लास्ट मैच की वीडियो मेरी आपने देखी होगी, मैंने आपको एक चीज बोली थी कि चरित असलंका कहीं ना कहीं बॉलिंग में भी काम आ सकते हैं अगर टीम करवाए। लास्ट मैच में तीन ओवर गेंदबाजी करवा दी भाई साहब, ठीक है। अब इस वेन्यू पे स्पिन दिखेगा, स्पिन दिखेगा तो असलंका एक बार फिर से गेंदबाजी करने आएंगे और गेंदबाजी करने आएंगे। देखो एक ओवर में कोई प्लेयर किस प्रकार गेंदबाजी करेगा वो नहीं कह सकते, कम से कम लास्ट मैच की तरह दो तीन ओवर अगर मिल गए एक विकेट भी निकाल दे, 20-25 रन कर दे भाई साहब, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस मान के चलिए टी ट्वेंटी मैच में, ठीक है। तो असलंका इस मैच के आपके लिए ट्रंप कार्ड ऑप्शन है भाई कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। नॉर्मल प्लेयर नहीं, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की ट्रंप ऑप्शन है, ध्यान में रखिएगा। रिस्क टेकर हो, थोड़ा रिस्क उठा सकते हो, ट्रंप में कैप्टन वाइस कैप्टन असलंका के साथ में जा सकते हो। और लास्ट मैच की पारी अगर आपने देखी होगी तो भाई पचास प्लस इन्होंने रन करे थे, सॉरी पैंतीस रन की पारी इन्होंने खेली थी, प्लस तीन ओवर वहां पे गेंदबाजी करवाई थी, फोर्थ डाउन पे बल्लेबाजी करी थी। अच्छा प्लेयर है, ट्रंप में कैप्टन वाइस कैप्टन कर लेना। अब इसका फर्नांडो फॉर्म काफी बढ़िया है, लास्ट मैच अस्सी रन की पारी, पहले मैच में भी पचास प्लस की पारी, काफी बढ़िया प्लेयर है और भाई साहब फॉर्म भी काफी अच्छी पकड़ी है। बट कैप्टन वाइस कैप्टन अगर करना चाहो कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। सेफ ऑप्शन में कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा, ना कि भैया यूनिक ऑप्शन में, क्योंकि अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस नॉर्मली बंदे इनको कैप्टन वाइस कैप्टन तो जरूर करेंगे, तो ये आपके लिए सेफ ऑप्शन में चला जाएगा, ना कि भाई डिफरेंशियल चॉइस में, ठीक है। उसके बाद में नीचे आऊंगे लियांगे, देखो गेंदबाजी कर सकते हैं स्पिन ट्रैक के ऊपर। लास्ट मैच उम्मीद करी थी कि भाई अच्छी पारी खेल के जाएंगे, बट विकेट थ्रो कर दिया, रन कुछ खास कर नहीं पाई। इस मैच में अगर फिर से galle marvels के विकेट जल्दी गिरते हैं, सो एक बार फिर से आप लोग थोड़ा सा रिस्क उठा के लियांगे को अपनी टीम में डिफरेंशियल चॉइस बैक कर लेना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी नहीं, सिर्फ आप लोग एज ए नॉर्मल प्लेयर अपनी टीम में बैक करिएगा। उसके बाद में नीचे आएंगे, कुछ खास ऑप्शंस नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन धनंजय डिसिल्वा गेंदबाजी लगातार करवा रहे हैं और ये मैं आपको पहले मैच के वीडियो से बोलते आया हूं कि भाई धनंजय डिसिल्वा गेंदबाजी तो जरूर करेंगे, बल्लेबाजी इनके थोड़ा सा नीचे रहती है, वो ध्यान में रखिए। अगर बाई चांस टॉप ऑर्डर अच्छा कोलैप्स कर जाए बुरे तरीके के साथ में, तो ही ये बल्लेबाजी में ज्यादा इंपैक्टफुल प्लेयर बन के जा सकते हैं। लेकिन अगर पंद्रह बीस रन भी कर दे, गेंदबाजी में एक विकेट भी निकाल देगा तो वो प्लस पॉइंट है। लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाले थे, तो गेंदबाजी बल्लेबाजी के कंपैरिजन में अब तक काफी ज्यादा बढ़िया करके दिखाई है। सो यहां से धनंजय डिसिल्वा आपके लिए टोटली सेफ ऑप्शन है, आप लोग अपनी टीम से ड्रॉप नहीं कर सकते। उसके बाद में अजमतुल्लाह उमरजई लास्ट मैच ना तो ओवर कंप्लीट करे, बल्लेबाजी टीम ने बहुत नीचे करवाई, उस वजह से फिलहाल मैं नहीं रखूंगा। दूसरी चीज, ये जो वेन्यू है इस पे स्पिन को हेल्प दिखेगी और स्पिन को हेल्प रहेगी तो उमरजई है भैया फास्ट बॉलर, एक बार फिर से ओवर कट हो सकते हैं, तो भाई इनको फिलहाल आप लोग अपनी टीम से ड्रॉप ही रखिए। तो मुझे इनसे कोई खास एक्सपेक्टेशंस है नहीं, बाकी अगर किस्मत खराब और टीम पूरे चार ओवर करवा दे तो भाई कह नहीं सकते, ठीक है। उसके बाद में अराची गेते को लास्ट मैच गेंदबाजी करवा के गए है बंदा, प्लस बल्लेबाजी में अच्छे खासे रन मारे। और बल्लेबाजी की बात करूं तो अराचिगे के बल्ले से अगर आपने देखा होगा तो भाई लास्ट मैच में काफी अच्छी हमने पारी भी देखी थी। दूसरा भाई विकेट टेकिंग गेंदबाज बन के जा सकता है क्योंकि स्पिन गेंदबाजी करेगा और इस विकेट पे हमने स्टैट्स देखे भाई नॉर्मली स्पिन अच्छा परफॉर्मेंस करती है, लेकिन बल्लेबाजी ऑर्डर बहुत नीचे है, वो थोड़ा सा चीजें ध्यान में रखिएगा। उसके बाद में नीचे आएंगे उडाना। देखो उडाना के बारे में मेरा पहला मैच जब मैंने कवर किया था galle marvels का, वो वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी, जाके देख लेना। मैंने पहले ही मैच वाले दिन बोल दिया था कि उडाना जैसे प्लेयर जो रहेंगे ना ये आपके लिए हमेशा ट्रम्प कार्ड ऑप्शन बनेंगे इस पूरे सीजन के अंदर। लास्ट मैच की पारी देखिए भाई बावन रन की वो पारी, प्लस वहां पे दो विकेट इन्होंने निकाले, काफी गजब की परफॉर्मेंस थी और ग्रैंड लीग की कैप्टनसी की चॉइस में ये थे।
अगर इस मैच में मान लीजिए galle marvels की टीम पहले गेंदबाजी करती है, ध्यान से सुनना मैं क्या बोलूं, galle marvels अगर पहले गेंदबाजी करती है सो आप लोग उदाना को अपनी टीम में as a trump captaincy vice captaincy की चॉइस में जरूर रखना। देखो लास्ट मैच बावन रन की पारी जरूर खेली, लेकिन हर मैच में ना तो इनके बल्ले से बावन रन निकलेंगे ना भाई हो सकता है कि इनका टॉप ऑर्डर बुरे तरीके से कोलैप्स करके जाए कि भाई इनको मैक्सिमम बल्लेबाजी करने का मौका मिले। तो बल्लेबाजी बेस पे उम्मीदें कम रखना, गेंदबाजी बेस पे उम्मीदें बढ़ा सकते हो, लेकिन तब जब galle marvels स्पेशली पहले गेंदबाजी करे। दूसरी चीज, या तो ये फिर पहले बल्लेबाजी करके कुछ बड़ा स्कोर खड़ा कर दे जिससे जेके पे थोड़ा सा प्रेशर बने और वो फिर अपने विकेट थ्रो कर दे सेकंड बल्लेबाजी में, तो ये ध्यान में रखना, ठीक है। ड्वेन प्रेटोरियस लास्ट मैच पूरे ओवर नहीं करके गए, तीन ओवर करे, चालीस के समथिंग रन पड़े, विकेट मिले नहीं, लेकिन फिर भी आप लोग बैक कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाई रिस्क उठाओ तो यहां से ड्रॉप कर देना। फेबियन एलन ने लास्ट मैच पूरे ओवर गेंदबाजी नहीं करवाई, वो चीज मेरी समझ से बाहर थी, क्यों नहीं करवाई उसका रीजन सबसे बड़ा था चरित असलंका, क्योंकि इस बंदे ने तीन ओवर गेंदबाजी करवाई और इसने तीन ओवर डाले तो यहां से विकेट सॉरी जो गेंदबाजी थी वो कट हो गई भाई फेबियन एलन जैसे मेन गेंदबाजों की, ठीक है। इस मैच में देखो स्पिन गेंदबाजी रोल तो रहेगा, अब टीम कितने ओवर करवाएगी कितने नहीं करवाएगी वो मेरे हाथ में है नहीं, वो आपके हाथ में है नहीं, वो है भैया इनके कैप्टन के ऊपर चीजें डिपेंड है। पूरे चार ओवर अगर करेगा आपके लिए अच्छी ट्रम्प कार्ड ऑप्शन है, ओवर कट होंगे तो शायद उतना बेहतर विकल्प आपके लिए ना बने। उसके बाद में आएंगे दोस्तों बॉलिंग सेक्शन के अंदर। लास्ट मैच देखो थिक्सना ने अच्छी गेंदबाजी करवाई, दो विकेट मैंने आपको ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में ट्राई करने को बोला था। उसके बाद में नीचे आएंगे, यहां से व्यासकांत पूरे ओवर नहीं करवा रहे, वो चीज मेरी समझ से बाहर है, क्योंकि भाई साहब ये विकेट टेकिंग गेंदबाज है, अगर ये बंदा पूरे चार ओवर करेगा नहीं आपको अच्छी परफॉर्मेंस छोटी के साथ में करता हुआ दिखेगा, बट टीम ना ही चार ओवर करवाए तो भाई क्या कह सकते हैं। उसके बाद में नीचे आएंगे, जहूर ने अब तक टोटल मिला के काफी अच्छी गेंदबाजी करी, पहले मैच में भी I think तीन विकेट लिए थे, लास्ट मैच में भी ये बंदा एक विकेट लेके गया था और पूरे अपने गेंदबाजी में ओवर करके जा रहा है। उसके बाद में अशिता फर्नांडो ठीक ठाक प्लेयर है, लेकिन फर्स्ट गेंदबाजी इनका रोल रहेगा, क्योंकि भाई डेथ के ओवर गेंदबाजी करेंगे और डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे तो पहले गेंदबाजी में इनका रोल थोड़ा सा बढ़ जाएगा। सो आप लोग अपनी टीम में as a trump captain vice captain या फिर एज ए नॉर्मल प्लेयर भी लेके जरूर चलना जब पहले गेंदबाजी करती है इनकी टीम, ठीक है। नीचे आएंगे तो कुछ खास ऑप्शन नहीं है, थारूपाती फिलहाल छोड़ दो भाई, उतना कुछ मुझे खास इंपॉर्टेंट नहीं दिखते। सो, सो यहां से मैं बैक करके चलूंगा अपनी टीम में, देखो किसको भाई फिलहाल आप लोग यहां से देखो जहूर के साथ में जा सकते हो, व्यासकांत अगर पूरे चार ओवर कर देना तब तो आपके लिए बहुत अच्छी चॉइस है भाई अपनी टीम में बैक करने के लिए। तो फिलहाल मैं यहां से ट्राई करूंगा जहूर को, क्योंकि इनके पूरे चार ओवर करने के एटलीस्ट थोड़े बहुत चांसेज है। एक प्लेयर आपको मिलेगा देखो जेसन बैरेंडोर्फ, हालांकि जिस लेवल का प्लेयर है उस लेवल की गेंदबाजी नहीं दिखी, अच्छा स्विंग गेंदबाज है लेकिन विकेट मिल नहीं रहे हैं भाई, तो अच्छी ट्रम्प कार्ड ऑप्शन बन सकते हैं, अगर ट्राई करना चाहो रिस्क उठा के तो कर लेना, गेंदबाजी में कोई कमी नहीं है, बस थोड़ा सा फॉर्म खराब है, ठीक है। अभी जो मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम है दोस्तों वो बनके की रेट हो चुकी है, जो कि मैं एक बार आपको यहां से दिखा देता हूं, आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। गेंदबाजी देखोगे तो यहां से जीएम की थोड़ा ज्यादा आपको दिखेगी, चाहो जहूर को टीम से बाहर करके या फिर अराची को टीम से बाहर करके आप लोग यहाँ से दो एक्स्ट्रा गेंदबाज जेके की टीम के बैक कर सकते हो। उसमें चेंजेस आपको मैं फिर से बता दूं क्या करोगे। अराची की अगर मान लीजिए आपको टीम में पिक नहीं करना, इनको बाहर कर दीजिए भाई, आप लोग डायरेक्ट यहाँ से गेंदबाजी सेक्शन से जा सकते हो व्यासकांत के साथ में, या फिर असिता फर्नांडो को बैक कर लो, लेकिन भाई पूरे चार ओवर गेंदबाजी मिलनी चाहिए। अगर ओवर कट होंगे तो फिर उतना बेहतर विकल्प नहीं है, ये आपको पहले क्लियर करके चल रहा हूं। या फिर आप लोग जहूर को बाहर करके आप लोग यहाँ से व्यासकांत के साथ में बैक कर सकते हो, लेकिन अगर व्यासकांत पूरे चार ओवर करे तब, अदरवाइज आपके लिए शायद उतना ज्यादा या फिर भाई उतनी बेहतर सेफ ऑप्शन आपके लिए ना बन के जाए। तो मेरे ग्यारह प्लेयर की टीम दोस्तों आपके सामने है। चेंजेस कहाँ करोगे, कैसे करोगे वो आपको समझा दिया। बैटिंग सेक्शन से यूनिक ऑप्शंस आपको बता दी किसको कर सकते हो। आपके पास में टीम शिफट है लेकिन ज्यादा नीचे बल्लेबाजी आएगी उतना बेहतर विकल्प नहीं है। भानुका राजपक्षे काफी अच्छे प्लेयर है लेकिन भाई रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली इनिंग खेलनी पड़ेगी, हर गेंद पे हिटिंग करेंगे तो विकेट ही थ्रो करके जाएंगे। बाकी मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन आपके सामने। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूं धनंजय डिसिल्वा रहेंगे। यहाँ से आपके पास में पथुम निशांका एक सेफ ऑप्शन है। उसके बाद में एलेक्स हेल्स आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन है सेफ में ट्राई करने को, या फिर भैया Niroshan Dickwella according to form. ये चार प्लेयर आपके लिए टोटली सेफ ऑप्शन है इस मैच की कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। यूनिक ऑप्शन में मैं लेके देखो अब इसका वो भी आप लोग एज ए सेफ ऑप्शन रखना क्योंकि अच्छी फॉर्म दिखाई है, ठीक है। तो यूनिक ऑप्शंस की मैं बात करूं तो चरित असलंका मेरे अकॉर्डिंग पहली डिफरेंशियल चॉइस, कुशल मेंडिस आपके लिए दूसरा ट्रम्प कार्ड ऑप्शन रहेगा, उड़ाना को ट्राई कर सकते हो थर्ड ऑप्शन के अंदर। तो ये तीन मेरे अकॉर्डिंग रहेंगे भाई इस मैच की कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की यूनिक चॉइस, ठीक है। अब फाइनल इनके लाइनअप्स आएंगी, कौन कितने ओवर करेगा उसके हिसाब से थोड़ा अंदाजा लगा के मैं फिर आपको टेलीग्राम पे फाइनल अपडेट कर दूंगा। इसको डेमो टीम मानना, एक दो चेंजेस इस टीम में हो सकते हैं, तो फाइनल जो टीम बिल्कुल रहेगी वो तो आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे मिलेगी। कमेंट सेक्शन में लिंक है दोस्तों, सिंपली जियो टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।